नमस्कार दोस्तों, मैं हूं abhinav singh और आज number system के बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस करने वाला हूं। इसको number system समझो या फिर घात और घातांक और करड़ी वाला समझो, number system से संबंधित ही बोला जाता है इसको, बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है, सभी एग्जाम्स में ये पूछे जाते हैं। तो इसमें पूछा है सबसे बड़ी कौन सी है, कैसे निकालोगे अगर पूछ लिया तो। देखो ध्यान समझो ये वाली बात, अगर ऐसे बराबर क्वेश्चन आता है ये सभी में, ग्रुप डी में आता है, यूपी टेट में आता है, lekhpal में आता है, कभी भी पूछ सकते हैं, किसी में पूछ सकते हैं, क्योंकि number system जब सिलेबस दे दिया तो इसमें उसकी बड़ी बहुत बड़ी दुनिया है, ठीक है। कब पूछ लेंगे कोई भरोसा नहीं, बता के नहीं पूछते, ये भी जान लेना। किसमें क्या करेंगे दोस्तों, ये ऊपर का जो सॉरी ऊपर का जो ये चीज़ है, ये 60, 48, 36 जितने भी पावर लगे हैं, घात लगे हैं, ठीक है, इन सब घात का ले लो H C F, H C F L C M मैंने बता चुका हूं आपको, वो वीडियो सबको, मतलब जिसको आता है कोई बात नहीं, जिसको नहीं आता है उसको देखना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। लिंक डिस्क्रिप्शन में भी मिलेगा और प्लेलिस्ट में भी मिलेगा, पढ़ना शुरू कर दो, प्लेलिस्ट बना दिया हूं मैं, और जिसको सीरियस हो अगर तो पढ़ो, नहीं हो तो आप जानो, आपका काम जाने, देखो ठीक है। इन सब का एच सी एफ जब निकालोगे तो एच सी एफ का मतलब होता है हाईएस्ट कॉमन फैक्टर, ऐसा संख्या, ऐसी बड़ी से बड़ी संख्या जो सभी से, जिससे सभी कट जाए। मतलब जैसे इसमें 24 से सभी कटेंगे नहीं, 36 नहीं कटेगा, 48 कट जाएगा, 60 भी नहीं कटेगा। अब 24 का आधा कर दो क्योंकि 24 भी कटना चाहिए, तो 12, 12 दोनों 24, 12 तीन 36, 12 सभी कट जाएंगे, मतलब 12 इसका क्या आ गया एच सी एफ। अब इस 12 से सभी में भाग दे दो, 12 पंचे 60, तो 2 का पावर 5 लिख दो, ठीक है, और 12 चौके 48, तो 3 का पावर 4 लिख दो, 12 तीन 36, 4 का पावर 3 लिख दो, फिर 12 दूना 24, 5 के पावर 2 लिख दो, समझ रहे हो ना। एच सी एफ निकाल के सभी को भाग दे दो, जो आए उसके बाद देखो अब इसको सॉल्व कर लो भाई, 2 दूना 4 दूना 8 दूना 16 दूना 32, ये हो जाएगा 32, ये 3 तीन 9, 9 तीन 27, तीन 81, ये क्या बन जाएगा 4 चौके 16 चौके 64, ये क्या बन जाएगा पाँचम पच्चीस पंच, बस 25 ही बन जाएगा। मतलब इसमें सबसे बड़ी कौन सी है, 81 है, मतलब 3 के पावर 4 सबसे बड़ी हो जाएगी, 3 के पावर 48 सबसे बड़ी हो जाएगी, ठीक है, समझ में आया ना एकदम। अब आगे अगला देखते हैं, सेम वही चीज कॉन्सेप्ट इसमें भी है, इसमें छोटी पूछ रहा है, बस इतना डिफरेंस है। अब क्या करेंगे, H C F, H C F ऐसी छोट बड़ी से बड़ी संख्या जिस सभी कट जाए। देखो 20 से सभी कटेंगे, नहीं कटेंगे, 30 नहीं कटेगा तो 20 छोड़ दो, 20 का आधा कर लो तुरंत, 10, 10 से सभी कट जाए, साफ साफ नजर आ रहा है, तो 10 आ गया क्या एच सी एफ। अब 10 से सब में भाग दे दो, दो, दो का पावर 5, 3 का पावर 4, चार का पावर तीन और पाँच का पावर दो, यही तो सेम इसमें भी था क्या, वही था, बत्तीस इक्यासी चौंसठ पच्चीस, बत्तीस है ना इक्यासी चौंसठ पच्चीस, सेम है आ रहा है इसमें भी। तो सबसे छोटी पच्चीस है, मतलब पाँच के पावर बीस सबसे छोटी होगी, आपका आंसर हो जाएगा। बात समझ में आया ना? अब अगला देख लेते हैं, ये वाला देखो, तीन के पावर बावन, चार के पावर उनतालीस, पाँच के पावर छब्बीस और छः के पावर तेरह में सबसे बड़ी कौन सी है? अभी तेरह से देखो सभी कट रहे हैं क्या, तेरह दूना छब्बीस, तेरह तीन उनतालीस, तेरह चौका बावन, ये सब पूछे गए क्वेश्चन है, एग्जाम के लिए हूँ मैं, ठीक है। तेरह एच सी एफ हो जाएगा, जब तेरह एच सी एफ हो जाएगा दोस्तों उसके बाद कर दो तेरह चौका बावन मतलब तीन का पावर चार और तेरह चार का पावर तीन और पाँच के पावर दो और छः के पावर एक, तो छः के पावर एक छः ही होगा, पाँच पच्चीस हो जाएगा और चार चौके सोलह चौके चौंसठ हो जाएगा और ये तीन तीन नौ तीन सत्ताईस तीन इक्यासी हो जाएगा। क्या पूछ रहा है? सबसे बड़ी, तो सबसे बड़ी ये वाली हो रही इक्यासी मतलब तीन का पावर बावन, ये आपकी सबसे बड़ी संख्या हो जाएगी। ठीक है दोस्तों, अब अगला देखते हैं। ये बात ये तो समझ गया आप ना, तीन क्वेश्चन बताया मैंने बहुत आसानी से, मतलब एच सी एफ निकाल लो, एच सी एफ से भाग दे दो, उसके बाद कोई टेंशन नहीं। ये है रूट वाले, रूट वाला कैसे निकालोगे, देख ध्यान समझो, इसलिए दोनों दोनों भाई भाई हैं भाई। तो इसमें दोस्तों रूट वाले में समझ लो घात है, तीन घात लगे है, यहाँ जहाँ पे कुछ नहीं लिखा होता वहाँ दो घात होता है, ठीक है, और यहाँ पे तीन है। जो उसमें एच सी एफ निकालते थे, इसमें क्या निकालते थे, एच सी एफ, और इसमें उसी का जस्ट उल्टा LCM निकालेंगे। क्या निकालेंगे, LCM, ठीक है। तीन दो और तीन का LCM होगा छः, है ना, खुद ही सोचो छः। LCM मतलब लीस्ट कॉमन फैक्टर, ऐसी छोटी छोटी संख्या जिससे तीनों कट जाएं, तो छः तीनों से कट जाएगा, तीन से भी, दो से भी, तीन से भी, ठीक है। अब क्या करेंगे, अब हम सबके पावर को छः बनाने की कोशिश करेंगे। जैसे कैसे बताता हूं आपको, जैसे लिखा है अन, यहाँ पे लिखा है, यहाँ लिखता हूँ तीन अंडर रूट टू लिखा है, ठीक है। अब बराबर यहाँ पे लिख दो तीन गुणे दो, मतलब छः बनाना है ना हमको, इसको इसको हमको छः बनाना है, तो जितना गुणे किए, दो गुणा किए ना हम, तो अंदर दो का पावर दो लगा दो, ठीक है। अब क्या बन गया ये, ये छः तो बन ही जाएगा, तीन दूना छः और ये हो जाएगा चार, ठीक है। अब इसको देखो, ये क्या लिखा है, टू अंडर रूट थ्री, ये टू लिखा नहीं था, मतलब लिख दिया मैंने, टू नहीं लिखा होता। अब यहाँ पे क्या हो जाएगा, यहाँ पे तीन से गुणा करोगे भाई, दो गुणे तीन, तब छः बनेगा ना, छः बनाना है हमको बस सभी का घात। जब तीन से यहाँ पे गुणा किए तो यहाँ पे कितना लिखा अंदर तीन, तो तीन का पावर तीन हो जाएगा, तो तीन का पावर तीन मतलब अंडर रूट यहाँ अंदर नौ हो जाएगा और ये तीन दूना छः यहाँ पे होगा ही मान लो, ठीक है। अब इसको ये तीन अंडर रूट फोर है, ठीक है। अब इसको क्या करेंगे, तीन गुणे दो, क्योंकि दो करोगे तभी छः बनेगा, छः बनाना है बस हमको सब कुछ। तो अंडर रूट यहाँ पे चार के पावर दो लगा देंगे, क्योंकि भाई दो से गुणा किया हमने, है कि नहीं। अब देखो ये चार चौके ये अंदर हो जाएगा सोलह और ये छः होगा ही। अब इसी तीनों में देख लो सबसे बड़ी जो हो वही सबसे बड़ी, भाई घात तो सबका बराबर छः छः छः, सबसे छोटी पूछ रहा है ना, तो ये वाली छोटी हो जाएगी, छः की पहली वाली, ये वाली क्या हो जाएगी, ये छोटी हो जाएगी, है कि नहीं। ऐसे करना है, उसमें एल एच सी एम, इसमें LCM. एक और देख लेते हैं, इसमें देखो तीन, यहाँ दो मान लो, तीन दो तीन तीन, इसका भी LCM छः ही होगा। कैसे, खुद ही सोच लो, तीन छः LCM का मतलब लीस्ट कॉमन फैक्टर है ना, छः हो जाएगा LCM. तो चलो अब सबके घात को हमको छः बनाना है, लिख दो फटाफट। यहाँ पे है पाँच, यहाँ तीन लिखा है, यहाँ पे है चार, यहाँ पे दो लिखा है, यहाँ पे है छः, यहाँ पे तीन लिखा है, यहाँ पे सात, यहाँ पे तीन लिखा है। अब इसके क्या करेंगे, पावर को छः बनाना है, तो छः बनाने के लिए दो से गुणा करना पड़ेगा, तो दो से पाँच के पावर दो पचम डायरेक्ट लिखते हैं पच्चीस, छः बन जाएगा। बोलो समझ में आया कि नहीं? नहीं कर दूँ, नहीं कोई कुछ लोग समझ ही नहीं पाएंगे। तीन गुणे दो कर देंगे, अंडर रूट पाँच की पावर दो कर देंगे। अब ये दो गुणे तीन कर देंगे, तीन से गुणा किए हूँ तो चार के पावर तीन लिखेंगे, जितने से गुणा करो उतना पावर और एक्स्ट्रा लगाना पड़ेगा आपको बस। यहाँ पे तीन गुणे दो एक्स्ट्रा करेंगे, छः बनाना है बस सबको, तो छः का पावर दो करेंगे। अब यहाँ पे तीन गुणे दो ही करेंगे तो सात का पावर दो ही लगाएंगे, है कि नहीं। पूछा क्या है, बड़ी। चलो अब देखो पचम पच्चीस, सब में छः ही होगा, मतलब पावर तो छः ही होगा सब में यहाँ पे, तो इसलिए सब चार चौके सोलह चौके चौंसठ, छः छः छत्तीस, सात सत्ता उनचास, यहाँ सब में छः होगा, इसलिए टेंशन नहीं है। अब ये वाला सबसे बड़ा हो जाएगा, चौंसठ सबसे बड़ा है, मतलब ये वाला, ये वाला, मतलब टू अंडर रूट बड़ी पूछा ना, हाँ ये वाला, ये सबसे बड़ी हो जाएगी, है कि नहीं दोस्तों। तो इस तरह से हम इसको करेंगे। तो ये है आपके होमवर्क के लिए, दोनों कमेंट करके, इसमें सबसे बड़ी पूछा है, इसमें सबसे बड़ी पूछा है, दोनों टाइप का क्वेश्चन मैं आपको दिया हूं। इन दोनों को आप लोग सॉल्व करके कमेंट बॉक्स में उत्तर दो। कोई संदेह हो तो भी कमेंट बॉक्स में मुझे बताना। डेली पढ़ते रहो, सीखते रहो, मेरे साथ जुड़े रहो, अगर सीरियस हो तो, नहीं तो आप जानो आपका काम जाने, मैं तो कर ही रहा हूँ जो मुझे करना है, है कि नहीं। तो बस दोस्तों, जो लोग नए हो जुड़ जाना, चैनल को सब्सक्राइब कर घंटी दबाना बिल्कुल मत भूलना, और वीडियो को लाइक भी कर दिया करो, शेयर वेयर भी कर दिया करो, थोड़ा सा ग्रो हो जाए चैनल, अभी छोटा है, थोड़ा बढ़ना बड़ा होना चाहिए, है कि नहीं। मिलते हैं फिर दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक ले जय हिंद, जय भारत।